तो लो भैया, अभी Isha Malviya ने खुद ही अपने बॉयफ्रेंड चिंटू को एक्सपोज कर दिया कि उन्होंने Abhishek को बहुत ही ज़्यादा पोक किया है। देखिए, Abhishek के कुछ वर्ड्स गलत थे, गलत हैं, वो बोल देते हैं, लेकिन जिस तरीके से उनकी पोकिंग होती है, जिस तरीके से उनकी मेंटल हेल्थ पर सवाल उठाए जाते हैं, उनको इतने सारे वर्ड्स बोले जाते हैं, वो बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं है। अब ईशा ने खुद ये बोला है कि आपने पोक किया, उसको पोक कर करके जा करके देखो उसकी हालत क्या कर दी है, आप पोकिंग के शहंशाह हैं। अब यहाँ पर चिंटू का कहना है कि तू किसी की भी सगी नहीं है, मेरी गर्लफ्रेंड हो करके मतलब उसका पक्ष ले रही है। तो सोच लीजिए, यहाँ पर पोकिंग तो बहुत बुरी तरीके से हुई है। चिंटू पर हाथ तो Abhishek ने उठाया, लेकिन आपने देखा कि चिंटू क्या कर रहा था। कभी उसके ऊपर वो जो ब्लैंकेट है वो डाल रहा है, कभी टिश्यू मुंह में डाले दे रहा है, कभी वो जो एक ग्लास होता है उसको लेकर के उसके सामने खड़ा हुआ जा रहा है। बल्कि जब उसकी बात हो रही है यहाँ पर ईशा से तो उसका क्या मतलब है, लेकिन वो साफ साफ यहाँ पर पोकिंग कर रहा है। लेकिन जिस तरीके से बिग बॉस ने तीन लोगों को कन्फेशन रूम में बुलाया और चीजें बोली कि हर चीज का हिसाब किताब होगा, तो उससे थोड़ा सा एक डर लग रहा है कि बिग बॉस क्या ही एक्शन लेंगे, कहीं Abhishek के अगेंस्ट चीजें तो नहीं जाएंगी, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि Abhishek को इस पॉइंट पर उन्हें निकालना भी चाहिए। मुझे ये लगता है कि एक्शन का रिएक्शन था, क्योंकि चिंटू बहुत ज्यादा पोक कर रहा था, बुली कर रहा था, बदतमीजी कर रहा था, उसकी मेंटल हेल्थ पर सवाल उठा रहा था, तो बहुत ही गंदगी हो गई थी बिग बॉस के घर में। लेकिन बिग बॉस ने जो कन्फेशन रूम में किया है ना, उसके बाद कुछ और ही मामला लग रहा है। Let's see, देखते हैं क्या कुछ होता है। फिलहाल आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you.